सारे भाई है ना भाई मेरी राम राम। मैं Jagdeep Sharma step up J Sir YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। इस टाइम दिल्ली और गुड़गांव के बीच में हूं। कौन सी लोकेशन है ज़्यादा सा नहीं पता। छोटा सा इंटरव्यू करेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है, बड़ा वैल्यूएबल है और यो इंटरव्यू सिर्फ किसानों के हित के लिए और किसानों के लिए है, हमारे लिए है, मैं ये मान के चलूँगा। मेरे साथ बैठे हैं जनरल डीपी वत्स जी, राज्यसभा सांसद। सर जी राम राम।
राम राम जगदीप, बिल्कुल ठीक।
सर कैसे हैं आप? सर जो किसानों का मुद्दा चल रहा है, घने दिन हो गए, अब इसमें शहीद भी होने लग रहे हैं, सर्दी गर्मी तो जाली, अब या बारिश बिरान माटी कर रही है, सरकार क्यों नहीं नरम रुख अपना रही हो जी?
मैं ये कहता हूँ कि पहले तो ये एक बड़ी दर्दनाक और अफसोसनाक वारदात है कि किसी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई सरकार में और किसानों में।
जी हम्म हम्म
किसान उठ के आगे, पंजाब से भी उठ के आगे, हरियाणा वाले किसान भी साथ लगे।
जी।
तीन जो कृषि कानून पास हुए और अमल में आए,
हम्म
उनके बारे में आम धारणा ये हुई कि ये किसानों के खिलाफ हैं। बातचीत हुई, सरकार ने समझाने की कोशिश की हर एक कानून को अलग अलग तरीके से, और कुछ सरकार ने फ्लेक्सिबिलिटी भी काफ़ी दिखाई।
हम्म जी।
हर एक कानून पे अगर पॉइंट वाइज डिस्कशन करें तो फ्लेक्सिबिलिटी भी दिखाई, साथ में पराली वाली बात भी मान गए और बिजली के बिलों वाली बात भी मान गए।
जी हम्म जी।
तो मैं कहता हूँ कि देश हित और किसान हित और समाज हित में अब किसानों ने सरकार की बात, क्योंकि किसानों की बहुत सारी बातें मान ली गई हैं, रास्ता एक बीच का निकलेगा कि दो कदम तुम भी चलो, दो कदम हम भी चलें।
हम्म हम्म जी।
उसमें वो हट छोड़ के अब बात मान लेनी चाहिए और धरना ख़त्म करना चाहिए।
सरकार तो कह रही कि किसान हट पे आ रहे हैं, किसान कहते हैं कि मोदी साहब के पास एक मिनट का भी समय नहीं है जो हमारे बीच में आज के वो हठी हो रहे हैं। अब पहल कौन करेगा भाई? मैं भी राजा मैं भी रानी, कौन मरेगा घर का पानी चाहिए।
तो पहला नो बता, इंटरव्यू हरियाणवी में दूं कि हिंदुस्तानी में?
हिंदुस्तानी में दे दो जी आप, हिंदुस्तानी जी।
हैं ना, मैं हरियाणवी में भी दे दूंगा। देख भाई, न तो यो राज हठ,
जी।
मगर गामा में अठे होया करे। हरियाणा के पंजाब के आदमी हैं
हम्म
स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन है उनकी।
जी।
तो ऐसे हालात में मैं कह रहा हूँ हट छोड़ो, और सेंसिबल जो समझदारी की बात है वो ये है कि आप कानून से ही बात कर लें।
हम्म।
पहला कानून है मंडी के अंदर भी मंडी के बाहर भी, मोटे हिसाब से कि भाई तो अपना फसल मंडी में भी बेच ले और तने तकलीफ है वहाँ पे तो बाहर का भी एक रास्ता दे दिया, यानी सरकार ने तीन रास्ते दे दिए।
हम्म। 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 जी।
वो किसान की मजबूरी नहीं है। किसान को यूं भी कहा है कि आप पुराना एपीएमसी सिस्टम अपना चालू रखना चाहो, मंडी में बेचना चाहो, या आप कॉन्ट्रैक्ट पे ना देना चाहो तो मत दो।
हम्म।
तो मैं कहता हूँ कि किसान को ऑप्शन दिया हुआ है, वो किसान की मर्जी है, आप मानो चाहे ना मानो।
हम्म।
अब मंडी के बाहर से ये ऑब्जेक्शन था कि भाई बाहर लोग उनके न तो टैक्स लगता और वो सिर्फ अपना पैन कार्ड दिखा के व्यापारी बन गए।
हम्म। जी।
इस बात में मैं कहता हूँ, मैं किसानों के साथ कि भाई नहीं, लेवल प्लेइंग फील्ड बहुत ज़रूरी है। लेवल प्लेइंग फील्ड में मंडी में भी टैक्स लगता है, मंडी में आड़तियाँ का भी काम, ए, क्योंकि वो, वो भी तो अपनी रोजी रोटी कमावे हैं, और मंडी के बाहर भी उसके बराबर का प्लेइंग फील्ड हो, क्योंकि किसान को तो खेत से बेचना ज़्यादा आसान है और घर से भी बेचना आसान है।
हम्म। जी। हम्म।
अगर उस पर टैक्स नहीं हुआ तो मंडी को खतरा तो था, मगर सरकार मान गई कि बाहर भी टैक्स लगा देंगे और बाहर भी रजिस्टर्ड बायर खरीदेगा।
हम्म। हम्म। जी।
तो अब हो गया लेवल प्लेइंग फील्ड। साथ में सरकार यूं कहती है ये तो स्टेट गवर्नमेंट्स पे भी हम छोड़ देंगे, स्टेट गवर्नमेंट्स की मर्जी है भाई, कुछ ही करें।
हम्म। हम्म। कुछ है करो।
तो अब ये एक सरकार ने जो ऑप्शन दिए उसमें किसान को बहुत सहूलियत हो गई है कि भाई चाहे तू खेत से अपनी फसल जिनस उठवा दे, चाहे मंडी में जाके बेच ले।
हम्म। हम्म।
और आड़तियों का भी, अरे ये आड़े खेत में आके भी आड़तिये खरीदेंगे, अडानी अंबानी का तो खाम खा का नाम फैला रखा है।
अंबानी का तो कल कल मैसेज भी आ लिया था, क्लियर ही कर दिया।
अंबानी ने तो क्लियर ही कर दिया कि वो तो खाम खा का नाम फैलाने वाली बात है।
जी।
हमारे पहले जब मैं बालक था, मेरी उम्र होली बहत्तर साल, बालक था जब भी वो आके आड़तिये ठाया कर दे, छोटे आड़तिये खेत में तो भी तुला लिया कर दे, जब तो तोल भी नहीं लग गया नाप से ही भर के डाल लिया करते।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इससे किसान को सहूलियत होगी। ये इसी तरह से एक रास्ते पे बहुत बड़ी कंजेशन हो रही है, ट्रैफिक जाम हो रहा है, यानी फसल भीजे है मंडी में, आज नहीं बिकी उसका किराया भी लाग जाएगा, तो वो फिर तड़के परसों फिर बारिश आ गई तो आपको एक रास्ता दे दिया, भाई आड़ा ट्रैफिक जाम है तो दूसरा रास्ता भी इस्तेमाल कर ले, मर्जी तेरी है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। मर्जी।
अगर वो मंडी में चालू रखना चाहते हैं तो करो, उनके आड़तियों से ताल्लुकात हैं, तो इससे न तो आड़तिया बेरोजगार होगा और किसान को सहूलियत होगी, बीच का रास्ता है।
जी। हम्म। हम्म।
तो सरकार ने ये बात बहुत अच्छी तरह मोख दी है।
रही बात एमएसपी की,
जी।
एमएसपी देखो सबने पता है, गडकरी साहब भी कह रहे थे कि भाई, या सभी कहते हैं कि किसान की लागत, किसान की मेहनत, और उससे भी बढ़ के डेढ़ गुना कम से कम होना चाहिए।
जी। जी। हम्म।
और एमएसपी कुछ फसलों के लिए है, यानी 20, 22, 23 फसलों की एमएसपी है, खासकर धान और गेहूं।
हम्म।
वो कहते हैं भाई एमएसपी थी, कांग्रेस सरकार में लागे उड़ी है, एमएसपी है, हमारी सरकार में एमएसपी रहेगी, लठ वर्गी रहेगी।
हम्म।
या सरकार ये मांग रहे थे लिखित में दे दो तो लिखित में देने ने तैयार है सरकार।
जी।
अब इस पे क्या कोई आगे बात हट पकड़न वाली बात है,
हम्म।
देश भी चलाना है।
सही बात है जी।
हाँ, सारा डिफेंस का बजट पाँच लाख, टोटल देश का बजट है लेटेस्ट से पंद्रह लाख करोड़, डिफेंस का पाँच लाख करोड़, मेरा कहने का मतलब।
हम्म जी जी।
तो ऐसे हालात में सिर्फ एंड सिर्फ इकोनॉमी यहीं तो नहीं है।
हम्म।
हाँ, किसान का भला हो तो एमएसपी दी जा रही है और किसान के झटका ना लगे, उस बात से मैं फिर रजामंद हूँ कि बाहर भी जो परचेज हो एमएसपी से ऊपर तो कितनी है, वो नीचे नहीं होनी चाहिए, नीचे नहीं होनी चाहिए।
जी। नीचे नहीं होनी चाहिए।
वह बात भी सरकार मान रही है और ये भी स्टेट गवर्नमेंट में छोड़ने तैयार है।
हम्म हम्म। जी।
तीसरी बात कंट्रैक्ट फार्मिंग वाली,
जी।
उसमें मैं तुम्हें बात बताऊं, है तो वह मॉडर्न चीज़,
जी।
और वैसे तो कंट्रैक्ट फार्मिंग मैं अपनी ज़मीन ठेके पे दूँ, वो कंट्रैक्ट फार्मिंग ही है एक तरह से, बिना लिखा पढ़त सिर्फ विश्वास।
बिना लिखा पढ़त के।
मैंने तो नो भी कौन बेरा मेरा खेती भी कौन बो रहा है, कई बोनिए थे, मैं उनसे पूछ लिया करूँ रही इस साल कौन सा बो रहा है, तो यह है विश्वास पे।
जी। हाँ। विश्वास पे।
और दूसरी बात मैं एक और कहता हूँ, आपने कंट्रैक्ट फार्मिंग से डर लग गए है तो जिस हड़ताल रहा है चालन दे, क्यों करे कंट्रैक्ट फार्मिंग?
हम्म।
आपने फायदा दिखे तो कर लो, नहीं टाल मारो।
नहीं टाल मारो। हम्म।
यही बातें हैं।
एक दो चार दिन पहले मेरे पास बाबूजी फ़ोन आया किसी का, उन्होंने कहा भाई कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में जो अगर मान लो कोई बात पेंच फंस जावे और वो मुद्दा एसडीएम धोरे जावे तो उन्होंने कहा कि भाई जमीन का कोई सौदा नहीं होता, सौदा हो फसल का।
हाँ। हम्म, हाँ,
और ओड़े मान लो किसान दोषी पाया जावे एसडीएम के मामले में तो कहीं ना कहीं उसकी जमीन पे की बजाय उसके घर का या कहीं उसका सौदा होगा, तो इसमें फसल तो फिर
ये झूठ फैला रखी है।
जो सौदा है वो फसल का है, ज़मीन का नहीं है, न घर का है, न घर कुड़क हो सकता न ज़मीन। ये फसल फसल का ही सौदा है।
तो सिर्फ फसल फसल का ही सौदा है।
और एसडीएम को यूं दिया था, एसडीएम और डीसी को, कि भाई इस कोर्टा में तीन करोड़ केस लटक रहे हैं सारे हिंदुस्तान में, फिर इसके लिए भी सरकार फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने के लिए तैयार होगी।
अच्छा जी। हम्म। हम्म।
अगर जनता का विश्वास जुडिशरी में है तो सरकार फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने के लिए तैयार होगी।
हम्म।
ये भी निपट गया एक तरह से।
बाबूजी, अब आप तो इनको भाई झूठ फैलाया जा रहा है, भाजपा के पास सारे ही सिस्टम है सब कुछ, तो उस झूठ का पर्दाफाश क्यों नहीं करा जा रहा? इतना बड़ा पाँच सात मेरे ख्याल से दस लाख लोग बॉर्डर में खड़े होंगे, वो पर्दाफाश क्यों नहीं किया जा रहा उनके झूठों का?
देखो भाई, मैंने दोनों तरफ से, वैसे क्या है कि मेरे को पॉलिटिशियन तो नू कहें तो बोला भाई नॉन पॉलिटिकल आदमी है, फौजी घना है और पॉलिटिशियन थोड़ा है, ठप्पा ज़रूर है मेरे।
जी जी। हम्म। हम्म।
तो भाजपा वाले भी लाग रहे हैं समझाने, मगर हरियाणा का आदमी एक दफ़ा मैं ये तो नू कहूँगा कि बकाना आसान है, समझाना थोड़ा मुश्किल है, मगर हरियाणा क्यों अब तो चारों तरफ से ही है, उसमें आन लागी समझ में।
जी।
आज किसान मेरे दोहराए थे और वह धरने पर होके आए थे, और आए थे मेरे इलाके के थे, मिलन आ गए,
अच्छा जी। अच्छा जी। जी। अच्छा अच्छा जी। हम्म।
मेरे को बता भी रहे थे कि हमने तो धरना आया में आपके टैंकर भी देखे, मगर मैं यूं कहता हूँ कि भाई उनके समझ में आ रही थी बात ना बिलाया तो किसाना का हक में है, जद तो कहाँ खाम खा की है, फिर बोला भाईचारे गले बैठना तो पड़े ही है।
हम्म। जी। <laughs> समस्या यह है।
मैं बोला भाई भाई तो हम भी साथ थारे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ भाईचारे में बैठ के आहिस्ता आहिस्ता देखो ये ठीक नहीं है, क्योंकि हर जगह पब्लिक को बड़ी तकलीफ़ है, रास्ते रुके हुए हैं, पचास पचास किलोमीटर का फेर तो लग गए हैं, पंजाब से भी ट्रैक्टर आए हैं, यहाँ अपने भी हैं, एक नेशनल एफर्ट है, उसमें ये वेस्टफुल एक्सपेंडिचर है जमा।
<laughs> जी। जी। जी।
हालांकि मन ने तो वोट डाल रखा है, वोट तो डलिया को नहीं कर, हाथ से उठे थे, मगर मैं ये कहता हूँ कि जो ये अब डिस्कशन होगी ना किसानों के साथ, और अब जो ये लब्बे लबाब निकल रहा है, ये बहुत ही प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है, और सरकार ने जो ये सॉल्यूशन दिया है किसानों ने इसको देश हित में और किसान हित में मान लेना चाहिए।
जी। जी। जी।
बाकी जैसे एक जवाब मन्ना आवे हैं वह मैं भी कहता हूँ, मैं मानता हूँ भाई किसान का बेटा ही जवान है, और इससे ज़्यादा फिर वो बात ज़्यादा खींचनी
जी।
हम्म।
देश हित में नहीं रहती। रही बात कि ये रोज़ाना मौत हो रही है धरनों पे, अब उसका पता भी नहीं है कि भाई हार्ट अटैक से हो रही है, सर्दी लाग गई, कोई निमोनिया से मर रहा है, कोई ज़रूर कोरोना से भी मर रहा होगा, क्योंकि वहाँ कोई मेजर्स, मैं तो तने इंटरव्यू भी मास्क पहन के दूँ हूँ, आपने भी मास्क लगा रखा है, मगर एहतियात बरती नहीं जा रही।
जी। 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 हम्म।
तो ऐसे हालात में
प्रिकॉशन मस्ट।
अब कंप्रोमाइज़ कर देना चाहिए किसानों ने, और बीच बचाव का रास्ता निकल ही आया है।
हम्म।
हम तो उम्मीद कर
आठ तारीख ने हो जाएगा जी।
हम तो उम्मीद रखते हैं, मगर इसमें देखो एक टैक्टिकल ही थे।
अच्छा, कल मैं किसी व्यक्ति से मिला, वो यूँ बोला हमारे तो पच्चीस छब्बीस तारीख तक के प्रोग्राम फिक्स हैं, बस किसानों ने कब के करना है, कब कौन सा स्टेप उठाना है। तो फिर जो ये बातचीत चल रही है, फिर इनका क्या मतलब वो है जी?
देख भाई, किसाना में भी कई रंग की झंडी घूम रही है। हरी झंडी की तो हमने सुहान से, मगर ये मल्टीपल रंग के और झंडे घूम रहे, तो उसमें पॉलिटिकल इंटरेस्ट आ, फिर पॉलिटिकल।
जी। सीधा सीधा कम्युनिस्ट जो झंडा है, जो या लाल रंग जिसने मन है, उसी की बात कर रहे हैं आप?
मैंने कहा ना कि अगर देश हित में है तो ठीक है, जैसे कम्युनिस्टों की बात कर लो, केरला में इनकी सरकार है,
जी। जी।
वहाँ तो ये ये बात नहीं कर रहे,
हम्म।
समझ गया।
जी।
पंजाब में सरकार कांग्रेस की है, उन्होंने तो ये भी कह दिया कि हम ये नहीं मानेंगे, हालांकि एमएसपी तो वो सेंटर से लेके खरीद कर रहे हैं, मगर उन्होंने तो कह दिया भाई हम तो मानते ही नहीं इसको।
जी। जी।
पंजाब सरकार ने तो कह दिया हम इसको मानते ही नहीं, कांग्रेस की सरकार है।
हम्म।
तो पंजाब में तकलीफ़ क्या हुई फिर, यूँ बताओ, पंजाब में और केरला में क्या तकलीफ़ हुई?
हम्म। हम्म।
मगर उनको भी हम पंजाब के भाइयों के इसका एक फ़ायदा भी होया है।
जी।
फ़ायदा ये हुआ है कि हरियाणा और पंजाब के किसानों की अच्छी मतलब भाईचारा कायम होया, उसमें हमने उम्मीद है, हमने उम्मीद है कि एक सौहार्द पैदा हुआ।
कायम होया। तो ये एस वाई एल का पानी मिल जाएगा जी।
एस वाई एल का पानी का जहाँ तक सवाल है वो तो कोर्ट का फैसला, फिर दोनों सरकार बैठे, मगर अब उसका पब्लिक गतिरोध ख़त्म हो जाएगा पंजाब की पब्लिक की तरफ से या किसानों की तरफ से, ऐसी उम्मीद रखते हैं हरियाणा वाले, क्योंकि पंजाब बड़ा भाई है, हरियाणा छोटा भाई है।
जी। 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 हम्म। जी। जी।
मैंने तो पंजाबी ये पढ़ी है मैट्रिक तक, क्योंकि छियासठ में हरियाणा बनया था और उस टाइम पंजाबी थी, तो हम तो अपना आप को कहते भी पंजाबी थे।
जी। उस टाइम पंजाबी थी जी। जी। जी।
सूबा कौन सा बोला पंजाब, हरियाणा तो एक एरिया था चार जिले का, ये तो बाईस जिले हो रहे हैं, क्योंकि बाकी तो अम्बाला तो कटके मिला।
जी। जी जी। जी।
इसी तरह <clears throat> तो उसमें सबको सम्मिलित करने वाली, सौहार्द या भाईचारा कायम करने वाली और देश हित में सोच के देशवासियों को और किसानों को चलना चाहिए।
हम्म।
अन्नदाता भी हैं, साथ में मेरे परिवार से तो सारा ही फौजी हैं,
जी।
तो इसमें जवान का हौसला भी बुलंद रहेगा। और ये बिल्कुल गलत है जो भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है ये प्राइम मिनिस्टर के बारे में,
हम्म। जी। जी।
और इवन मतलब वो बातें शोभा नहीं देती एक डेमोक्रेसी में। सरकार संसद से चलेगी, न कि सड़क से।
चलो, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, बहुत बहुत शुक्रिया जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये था एक छोटा सा तो नहीं हो पाया, कोशिश तो यही थी कि भी फटाफट मेन से क्वेश्चन पूछे जाएं। हाँ चलो अब देखते हैं भी कहीं ना कहीं बा- अ, पंजाब और हरियाणा का भाईचारा भी बढ़ा है, एस का पानी भी मिलने की उम्मीद है और भी बहुत सारी अच्छी बातें भी इस अ, आंदोलन से निकल के आएंगी। लेकिन जो असामाजिकता कहीं है उस पर किसान नेता और सरकार ध्यान रखे, किसी के ऊपर छाप नहीं लगे। अब आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे देना। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।